ये सुनिश्चित कर ले कि प्रिंटर आन है और कम्प्यूटर से कनेक्टेड है अब स्कानर कवर खोलिए जो फोटोग्राफ स्कान करना हो उसे स्कानिंग बेड पे इस तरह रखें कि उसके सिरे स्कानिंग बेड के निचले दाइकोनों से बराबर मिल जाए स्कानर लिड बन कर दीजिए HP डेस्जट आइकन को डबल क्लिक कीजिए अब जो पैनल खुले उस पर स्कान और डॉक्यमेंट और फोटो वाला आप्शन क्लिक कीजिए इस पैनल की बाई और आसान प्रिसेट्स उपलब्ध है फोटो टू फाइल का ओप्शन सिलेक कीजिए दाइने पैनल से रेजलूशन चुनिए ड्रॉपड़ौन ओप्शन से हम 300 dpi चुनते हैं सेव करने के लिए टाइप ओफ इमिज चुनिए हम PNG फॉर्माट चुनते हैं अब अडवांस सेटिंग्स पे क्लिक कीजिए डेस्टिनेशन टाब क्लिक और सिलेक कीजिए ब्राउज पे क्लिक कीजिए फाइल सेव करने का लोकेशन चुनिए इस डेमो में हम डेस्टॉप चूज करते हैं ओके पे क्लिक कीजिए After Scan section में Do Nothing वाला option चुनिए OK पे क्लिक कीजिए ये सुनिश्चित कर ले कि आपने Show Scan Preview option चेक किया है अब Scan पे क्लिक कीजिए Preview दिखने पर Mouse Curcer की मदद से सीरों को ड्रैग करते हुए Scan Area का कर सेट कीजिए Brightness slider से Brightness Adjust कीजिए Contrast slider से Contrast Adjust कीजिए Preview ठीक लगने पर Save पे क्लिक कीजिए File को नाम देकर उसे Save करने का Location चुनिए अब Save पे क्लिक कीजिए और फिर Done पे